नमस्कार मेरे एनु मिस्रा अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ आज में लेकर आई हूँ यूपी और बिहार का बहुत ही प्रसीद वेंजन अर्वी के पत्तों की पकोड़ी जिसे हम पात्रा या पतोड़ा भी कहते हैं तो आईए अब हम सुरू करें बनाना अपना यह पात्रा तो इसके लिए मैंने यह अर्वी के कुछ पत्ते लिए हैं जितना की बनानों हो अब इसको हम धो लेंगे और दो के इस तरह से इसका पानी निकाल लेंगे देखिए बिल्कुल ड्राइब हो गया है धोते ही अब सब दो के एक प्लेट में इस तरह से रख यह एक कटोरी ऊरत की दाल और एक कटोरी चने की दाल मैंने लिए इसको रात भर हमें भिगो देना है जब यह अच्छी तरह से फूल जाएगा उसके बाद इसको हम पीस लेंगे ग्राइंट कर लेंगे तो यह देखिए यह रात भर भिगोने के बाद इस तरह से अच्छी अगर बिना पानी के यह पीस जा रहा है तब तो अच्छी बात है नहीं तो आप इसमें एक या दो बड़े चमच पानी डालके इसको पीस ले ग्राइंड कर ले ये देखिए इस तरह से हमें पेश्ट बना लेना है इसका इसी तरह से बागी जितने डाल है सबको हम पीस लास्ट वाला जो डाल है उसको पीस ते समय उसमें हम मसाला डाल लेंगे जैसे की लैसुन अदरक हरी मिर्च हीं और हरा धनिया अब इन सब को डालके हम इसको पीस लेंगे यह देखिए यह पेश्ट हमारा रेडी हो गया है अब इसमें हम एक चमच पानी डालेंगे बहुत ज्यादा पानी नहीं डालना है वरना यह पत्तों पे लगाते समय परशान करेंगा अब हम थोड़ा सा जीरा पीस लेंगे और इसको भी इस पेश्ट में मिला लेंगे जीरा मिलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर इसमें हमने हरी मिर्च भी डाली है तो आप लाल मिर्च पाउडर स्वादनुसार ही डालें और नमक स्वादनुसार गरम मसाला, एक चममच, एक चममच धनिया पाउडर, एक चममच आमचुर पाउडर, बहुत ही जरूरी है इसमें डालना, इसको बिल्कुल नहीं भूला है आमचुर पाउडर हमें, अब इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, अब जिस बर्तन में हमें बनाना है कूकर या कराई या भगोना उसमें पानी गरम होने के लिए रख देंगे क्यूंकि पहले हम इसे स्टीम करेंगे भाब से पकाएंगे जब तक ये पानी गरम हो रहा है तब तक हम ये पत्ते रेडी कर लेते हैं तो ये पत्ते में ने जो धोके रखे वे थे उसको हमें लेना है अब इस तरह से जो बढ़िया पत्ता है उसको हम लेंगे और उल्टा रखके इस तरह से इस पे जो पेश्ट हमने दाल वाला त्यार किया है उसको फैला लेंगे इसी तरह से एक पत्ते के उपर दूसरा पत्ता रखके पेश्ट को फैला लेंगे जितना कि आपको मोटा परत बनाना है उतने ही पत्ते आप इसमें रख सकते हैं एक बार में 3, 4 या 5 पत्ते रख सकते हैं मैं 3 पत्तों का ही बना रही हूँ इस तरह से ये दूसरा पत्ता, इस पर भी हम बिल्कुल सेम उसी तरह से फैला लेंगे अब इसी तरह से ये तीसरे वाले पत्ते पर भी हमें फैला लेना है अब फैलाने के बाद इसको हमें फोल कर लेना है, रोल बना लेना है इस तरह से इसको हम गोल गोल करके इसको लपेट लेंगे पानी भी हमारा कराई में गरम हो चुका है अब उस पर हम इस तरह से कोई भी एक बरतन रखेंगे देबंगे की यह बिल्कुल चलनी की तरह जो बर्तन है उसको रखेंगे जिस पर हमने स्टीम करना है भाव से पकाना है अगर आपके पास इस तरह कर ट्रेन नहीं है था आप यह वाला प्लेट भी रख सकते हैं इसमें भी बना सकते आसानी से यह दिखिए यह रोल भी हो गया ह वमारा पत्ता, अब इसको हम ये कराई में इस तरह से रख लेंगे, एक बार में जितना कराई में उतना रख देंगे, अब ये इसपे तीन आरहा है तो इस पत्तों को जो हैं पकोड़ियाँ उसको रख लोगी और इसको ढख के हम तेज आट पर इसको पकने दो मिनट बात इसको हम उलटके दूसरे साइड से भी पका लेंगे आराम से इसको पलट लेना है हमें इसी तरह से इस साइड भी हम 2-3 मिनट पका लेंगे अब यह जब यह पक जाएगा तो इसको हम कराई में से निकालेंगे अब यह 3 मिनट हो गया है और यह बिल्कुल अच्छी तरह से यह स्टीम हो चुका है अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे निकालने के बाद इसको ठंडा कर लेंगे जब तक कि यह ठंडा हो रहा है तो बाकी का पात्रा है उसको भी हम कराही में रख देते हैं जब यह ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसको हम कट करेंगे जब तक वो ठंडा हो रहा है तब तक हम यह थोड़ा सा कड़ी पत्ता काट लेते हैं आप चाहे तो हरी मिर्च और भी तड़के में भी डाल सकते हैं और नीम्बू करस इसमें हम डालेंगे अब एक कराहे में सरसो का तेल गरम होने के लिए रखेंगे तो ये लगबग दो चमज सरसो का तेल में ले रही हूँ अब ये देखिए ये भी थंड़ा हो चुका है अब इसको हम काट लेंगे कट करेंगे जो भी साइज आपको पसंद हो बड़ा छोटा उसी हिसाब से इसको कट कर ले देखिए कितनी आसानी से कट हो जा रहा है बिल्कुल तूट नहीं रहा है इसी तरह से ये देखिए कट कर लेना है हमें तेल भी हमारा कराई में गरम हो चुका है अब हम तेल में डालेंगे ये सरसो और करी पत्ता चाहे तो आप इसमें लाल मिर्च, सुखी हुई लाल मिर्च और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं लेकिन अल्रेडी मैंने इसमें बहुत सारा मिर्च डाला है तो ये तीखा हो चुका है अब इसमें जो पात्तर हमने रेडी किया है उसको डाल देंगे कराही में अब इसको अराम से अच्छे से मिक्स करेंगे आप चाहें तो इसमें उपर से भी जीरा पाउडर चाट मसाला डाल सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा निम्बू का रस निम्बू का रस डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा कुटी भी लाल मिर चानी की चिली फ्लेक्स डालेंगे ताकि यह दिखने में सुन्दर लगे तैयार हो गया हमारा यह पात्रा या पतोड़ा बहुत ही स्वादिष्ट बना है आप इसे जरूर ट्राई करें उमीद करती हूँ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कमेंट शेयर करें ताकि मैं आप सब के साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ यह देखिए यह पात्रा हमारा जब ब्राउन हो जाएगा तब उसके बाद हम इसको कराही में से निकाल लेंगे इस तरह से दोनों साइड ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई कर लेना हमें मेरा यह वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धनिवाद थैंक यू